हे गाईज ये वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत अमेजिंग क्योंकि मैं बताने वाला हूँ ट्रैप की एकसाइज ये जो आपका हिस्सा होता है ये ट्रैप कुछ लोगों को लगता है कि ये शोल्डर है शोल्डर गाईज ये होता है आपका शोल्डर कंदा तो बहुत होगी आपको ये ट्रैप बनाने में ये आपका डवलप करने में और लोवर ट्रैप के लिए एक्साइज लेके आऊँगा फला लिए अपर ट्रैप के लिए एक्साइज बता रहा हूं बने रहे मेरे साथ इसकी इपना करें वीडियो को देखें और चल्दी ना जाए आगे करोगे तो समझनी आएगा क्या क्या सिखा रहा था क्या क्या बता रहा हूं आपके लिए बना रहा हूं कि आपकी भी बाडी बने आप भी गलतिया ना करो वरना तो करते रह जाओगे बाडी नहीं बनेगी सही से कैसे एक्साइज करनी है वो सिखाने वाला हूं चुरू करते हैं कि अब देख रहे हो सुहल फिटनेर्स बात कर रहे था आपके ट्रैप के हिस्से की जो आपको मैंने बताया यह इसको आपके पीछह के हिस्से के लिए जो इसका पीछे वाला हिस्सा है उसे लौकषल बोलते है तो लौकषए की आपको अपको क्योंकी एकसराईज बता है जो की है डंबल स्रॉक्स डंबल स्थ्यूंत करते हैं डवलप नहीं हो पasta है लून अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो, सब्सक्राइब करो भाई को, और इस लिंक है, इंस्टागाम पर फॉलो कर सकते हो, और मैसिस कर सकते हो, अगर ओनलाइन ट्रेनिंग चाहिए, कुछ भी चाहिए, फैट टो फिट की टांपरमिशन में कराते रहता हूं, और मेरी के साथ आपको सिखाऊंगा, लाइट डंबल लेकर आपको बताऊंगा, क्या आपको करना है, वैसे आप करोगे, डेफिनिटली आपका, जो ट्रैप का साइज है, वो भी गरो होगा, और आपकी बोडी बनेगी, भाई को सही बंदे को फॉलो कर रहे हो, अगर आप नही हो, स चलिए, शुरू करते हैं, यह लाइट डंबल है, आपको दिखाने के लिए, सामने से मैं आपको बताता हूँ, कैसे ख़ड़ा होना है, स्टेंड, स्टेंडिंग पोजिशन आपके सीधा रहेगा, को टाइट, साइट से आप देख सकते हो, सीधा, को टाइट, आपको फ्रं के साथ में, आप देख सकते हो, स्लोली स्क्वीज, नीचे, स्क्वीज, स्क्वीज, देख सकते हो, साइट से, ज्यादा मुमेंट नहीं करनी है, गर्दन की इंजरी हो सकती है, आपकी नैक इंजरी हो सकती है, ज्यादा इसको नैक की नस खिच सकती है, कुछ भी हो सकता है, है लेक दिस है तो यह सैट आपको लगाने अठा रेपिशन फिर आपका जो सैट रहेगा वो साइड से रहेगा साइड से हां से साइड आपको साइड में रहना है 16 रेपिश्अ साइड से लग देस लोलीए लग दिस साइट से आपको लगाने 16th रेपरेशन इस आपको रेपरेशन 18 रेपरेशन की लगाना है फ्रेंट से आपको एक्टिवेट करनी ए अपनी मसल्स फिर आपको 16, 14, 12 ये तीन सेट बाद में आपको साइट से लगाने है और लास वाला सेट, मेक शूर कि आप जो बारा रेप्रिशन, दस से बारा रेप्रिशन लगा रहे हैं, वो इतना वेट होना चाहिए, कि आपको भारी पड़े, दस बारा तक पुछानी तक, ये ध्यान रखें, तो वेट अपने हिसाब से लें, जो आपकी बाड़ी है, जो बाड़ी अलाव करती है, और रिलीज नहीं करना है, पुरा आपको हाथ में रखना है, ये नहीं छोड़ना नहीं है, बहुत सारा लोग छोड़ देते हैं, नहीं करना है ऐसे, क्योंकि आपको फिर वो अक्टिव मसल रहनी है जब तक, लाइक दिस, शेजिस, ये था बेस्ट एक्साइज, अपर ट्रैप के लिए, डंबल स्ट्स, कितने तरीके से, आपको दो तरीके से बताया है, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरू करना, पसीना बहुत आ रहा है, गर्मी बहुत है, तो तुम्हारा भाई, आपको सिखाता रहेगा, और डिक्टिशन में लिंक है, इंस्टागा पर फोलो करने के, वीडियो कैसा लगा, कमेंट जरू करना, थैंक यू सू मच,